आज 146 वार अविवार आप सभी को बहुत दोद नमस्कार हम लोग नौका वियार पे पहुंच चुके हैं यहाँ पे दो कटहल का पेड़ लगाए जाएगा मेरे द्वारा और एक संजीत भागी द्वारा तो बने रही है साथ में देखिए भयंकर धूप है पईडाम सामने आ रहा है जो वनो करनास की आ जा रहा है वैस्विकस्तर पे सहरीकरण के नाम पे विकाज के नाम पे उन्ययन के नाम पे देखिए अभी और भूखतेंगे हम लोग चलिए बने रही है वीडियो के अंतर तक और यह पहला कटहल का पेड़ संजीत भाई की दारा लगाने के पारा बज़ रहा है भयंकर दूप है फील कर रहा है आप लोग वीडियो यह देख रहा है कि क्या मस्त मौसम है पसीने से हम लोग सभी लोग भीख चुके हैं सूरस तुम्भी आओ वाहां फ्रेम में कि आप लोग भी यादे से यादे पॉद्राव पर किजिए यह आम लोग दो चार पेड़ लगा देते हैं और संडे संडे को इससे बड़ा कोई फरक नहीं पड़ने वाला है जब तक आप लोग भी सायोग नहीं देंगे यह जो बढ़िया महौल मिल रहा है गर्मी का मिलता रहेगा हर साल गर्मी अपना रिकार्ड तोड़ेगी मजा आता इसको रिकार्ड तोड़ने मभाई आप लोग मौका दे रहा है उसको तो नौका वियार पे हम लोग तकरीबन 30-40 पेड़ लगा चुके हैं और इस्वर की ग्रिपा से और हमारी मेनहत से सारे पेड़ सुरक्षित हैं काफी लाबगारी और पानी की विशाल रारी एक संधने को आके आज जैसे आप यह सरे में डीर हो जाता है लेकिन अना गर्मी का ये महाल बढ़ रहा है इसको देखते हुए अब लग रहा है कि दो दिन आना पड़ेगा हफते में एक दिन पौधार उपड अब पौधार उपड क्या पौधे के लिए यहां जगा नहीं बची है क्योंकि पहले भी गौवर्मेंट के दारा भी यहां बहुत सारे पेड लगा जा शुके थे और जो अब लोगों ने सुना होगा कि पैदा करने वाले से बड़ा पालने वाला होता है तो यहां पर हमारी भूमिका पैदा करने वाली भी है और पालने वाली भी है क्योंकि हमें दूसरों पर निर्भर नहीं रहना अच्छा लगता है हम लगाते भी हैं और पानी भी हम ही डालते हैं दूसरों से कहने का क्या मत तो बेचारा पीड मर जाएगा ना थाला जितना बड़ा रहेगा पानी अपने पास इकठा करने की छामता उसकी उतनी ही जादे रहेगी पहले ही बता चुका हूँ गर्मी का मा ओ धुर्दसा गर्मिक देखी रहा है तो उसको पानी चाहिए बेचारे को पानी नहीं मिलेगा तो कैसे सरवाइब कर पाएगा देखिए पांच पास लीटर का दो डबबा तक रीवन आठ लीटर पानी इसमें डाला गया है कम से कम चार-पांच दिन तो जहली लेगा चली अब इसके बाद मेरे तरह पेड लगाए जाएगा कि दूसरा पाधा कटल का निरत भाई दवार लागा होते हुए दोनों भाई आज कटल का पाधा लगाएं और कभी बाद लगा चुके हैं यह गामे या हर जगह एक रूड़ी वाहिता भी है उसको पूरी तरह से खतम करने का प्रयास भी एहमलों का और पर्यावण को दिव बस्तित सुरच्छित करने का भी प्रयास है आप लोग भी लगाईए ऐसा कुछ नहीं है एक रूड़ी वाहिता है उसको आप लोग भी खतम कीजिए हम लोग तो खतम करी रहे हैं गोरापूर सीटी के किनारिय बसा रामगरताल क्या जी काफी गर्मी है मार्श का महीना है 35 टंप्रेचर 35 से उपर लगबग पहुंसता हुआ टंप्रेचर अलाकि देखा जाए तो आज से तीन-चार साल पहले मार्श महीने में इतना टंप्रेचर साय नहीं चड़ा होगा और यह मात्र एक ही देन है चड़ने का कि पौधारोपण कम से कम हुआ है तो इसलिए हम लोग इसे कर रहे हैं और इसको देखके अधिक साधिक लोग करें इसलिए हम लोग और जादे करते हैं इसको इसको अधिक सधिक फैलाते हैं ताकि मतलब सब लोग इसे करें टंप्रेचर कम करना है तो आप लोग पौधा लगवाईए और लगवाईए च्योंकि जितना पौधा लगेगा उतना टंप्रेचर कम होगा च्योंकि बारिस होगी बारिस से मानसुन अच्छा होगा सब पौधा लगाईए और लगवाईए पौधा लगाने के लिए सबके पास टाइम होता नहीं है कोई बात नहीं आप लोग साल में लगा लीजे महीने में लगा लीजे महीने में तो नहीं लगा पाएंगे सब लोग अमको पता है क्योंकि सब लोग बोलेंगे कहां time है ये काम है वो काम है नहीं है कोई बात नहीं आप लोग साल में या किसी पर्व पे माली जाइए आपके घर कुछ पड़े गया उसके लगा दीजिए या कोई भी फंचन पड़ा थे वहर पड़ा धिवाली के दिन होली के दिन किसी भी फंसन पे आप लोग एक पौधार उपड कीजिए उसको यादगार भी बनाएए और पौधार उपड भी कीजिए पौधार उपड करने से आपका याद भी ताजा हो जाएगा यादे भी ताज ही रहेंगी मतलब एक साल बात देखेंगे तो यह पोधा बड़ा है कितना अच्छा लाएगा उसके बाद आप लोग देखेंगे कि मतलब दो-चार साल में यह पोधा भल भी दे रहा है और भी अच्छा लाएगा तो काने का मतलब यह है कि जितना आप लोग पौधार उपड़ करेंगे आप प्रकृति को बचाएंगे अब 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 मिराज भाई देखिए पानी लाते हुए मुश्किलों का सामना करना पड़ता है यहां पर काफी हुचाई है यह लगभग आठ से दस लीटर पानी देखिए थाले में पड़ गया इतना पानी डालना नहीं आता है लेकिन काफी गर्मी होने के करार हम लोग डाल रहे हैं क्योंकि बार बार हम लोग यहां पर नहीं आ पाएंगे टाइम तो लगएगा यह आने में यूपीएसी का एकजाम पानी जालो और यह तीम उठालो अब हम चला है बस पानी डालेंगे अब उनके पहले रहा सब्सक्राइब दूसरा पेड़ कट्रल का लगाने का भी कारे संपन हुआ निरत भाईद्वारा अब हम लोग कही बार बता चुके हैं और वता भी रहे हैं के यह आप लोगी करें है आप है ने से कितना धूप है हम लोग चाय में बैठें है इसे थोड़ा चाया आ रहा है इतना प sólo रहा है मतलब इतना अच्छा लग रहा है तो पौधा लगाने का मतलब यह है कि मतलब माली जी आप लोग पौधा लगा दिए उसके नीचे जो बैठेगा उनके जरिये भी आप लोगों को आशिरवाद प्राप्ति होगी चाहिए मतलब अच्छा कारिये करने का अनुभव वो बोलेंगे हां भाई कोई पौधा लगाया है उनको अच्छा लगा आपको सब्सक्राइब और ऊंतर तक बने रहने के लिए रहां आप अ झाल झाल